यह देखिए आटे को हम प्रतिक्षा आप सभी लोगों का स्वावत करती हूँ अपने यूटुब चैनल डिबो की रशोई में तो आज हम आप सभी लोगों के लिए कुछ नहीं रेश्पी लेकर आएं तो आप सभी लोगों मेरे वीडियो के साथ देखिए जीरा और मिर्च पावडर को भूर कर इसका पावडर बना लिया है देखिए तो इसे हम एक चम्माश डाल देगे इसमें हम एक खरी मिर्च काट लिए हैं इसे भी डाल देते हैं और ये हम लिए हैं हरा धनिया तो हरा धनिया डाल देते हैं आप इसमें हम नमक एट करेंगे तो नमक हम अपने स्वादंशा डाल देंगे तो सब को कर लेते हैं मेक्स यह देखें मेरा आलू का पेस्ट बनके बिल्कुल रेडी हो गया है अब इसे हम साइट कर देते हैं जब तक हम आटा लगा लेते हैं तो देखें यहांके हम एक बॉल लिया है और यहां हम गेहूं काटा लिये हैं तो एक कफ हम गेहूं काटा ले लिये हैं इसे हम इसमें डालेंगे और इसमें हम add करें फिर्स थोड़ा सा अजवाइं अजवाई में बहुत फायदे मन्द होता है आप सभी लोगों को पता है अजवाई ठंड में जो है बहुत फायदे मन्द होता है और इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है तो इसलिए हम एक चमज अजवाई डाल रहे है और अप इसमें हम एड कर रहे हैं थोड़ा सा म तो मोईन हम एक चममच或 2 चममच डालेंगे ज़्यादा नहीं डालेंगे बस 2 चममच काफी है हलका हाहाँ हम इसमें टेस्ट के लिए नमक डाल देंगे थोड़ा 새 तो क्योंकि हम पेश्ट में भी नमक नमक डाले हुए हैं तो इसमें हम बहुत थोड़ा सा नमक डाल रहे हैं, इससे जो है हमारे पराठे का जो है आलो का बहुत रहे अच्छा तेस्ट आएगा और अब इससे हम कर लेते हैं, मीक्स तो हम हल्का हल्का पानी डालते हुए आटे को हम तयार कर लेंगे रचे के इसका डो हुम तयार कर लेंगे तो यह देखिए आटे को हम घूत के बिल्कुल रेड़ी कर लिये हैं आता हमारा जो है ये डो जो है बिल्कुल रेडी है तो इसे हम साइट कर लेते हैं रख लेंगे गया साम करके यहां पर हम तवा चढ़ा दिये हैं आप पराथा से इतना स्टार्ट करते हैं तो इस तरीके से अगर आप सभी लोग पराथा बनाईएगा बहुत ही अच्छा बनेगा बिल्कुल फटेगा नहीं और बहुत अच्छा बनके तयार होता है की तो यह हम आटे को ले लिए हैं और आटे को जो है है कि कि वह फार लिंगे ऐसे अ हम पीस में रखते हुए पीस कलएघे में हाल स्टाठ लेका और इससे हमें लगा लेना है और इससे हम एक कंण उठा बीच हुआ बड़ेंगे और इसे ऐसे खुमाते हुए अंगुलियों से देखिए विल्कुल ऐसे कर लेंगे बना लिए अब इसमें हमें आलो का चोई यह हम पेश्ट बना के रखे हैं इसे हम भर लगते हैं इसे जो है फ्रेंड्स बहुत अच्छा बनेगा और जो है खैलियों में तो बहुत ही अच्छा लगता है आलो का पराथा हूँ या फिर जाहे जिस्चेश का हो बहुत टेस्टी लगता है तो आज हम आलो का पराथा बना रहे हैं इसे मोड लेंगे और इसे हम हलका हलका हाथों से घुमाते हुए हलके हलके हाथों से और बार सुखा लगा कर आता और इसे हम हलके बेलन से जो है कर लेते हैं यह पराठा बहुत आशान होता है बहुत लोगों से जो है फट जाता है तो यह बिल्कुल भी नहीं फटेगा आप लोग बना कर देखिएगा बहुत अच्छा बनके रेडी होगा यह आलू का पराठा तो तावा हमारा गर्म हो गया है हम इस पे डाल देते हैं तब तक हम गोसरा भी तयार कर लेंगे तो देखिए उसे हम पलड दिये हैं साड़ से अब हम इसमें घी लगा लेंगे गी या तेल जो भी आप लगा सकते तो अब इसमें हम घी लगा देंगे या तेल जो भी आप खाना पसंद करते हैं उसे लगा सकती है और इसे हम पलड देंगे और इधर भी लगा लेंगे घी तो इस तरीके से पराठा आप सभी लोग बना के देखिएगा बहुत टेस्टी और बहुती आसान है इस भी है, बनाने का, तो इससे हम पलट देंगे, यह देखिए, पराथा बिल्कुल रेड़ी है, इससे हम हलके हलके से दबा देंगे, ताकि अंदर का भी सेख जा, और जब तक हमारा एक पराथा से करा है, दूसरा भी सेम उसी बना लेंगे, तो यह देखिए फ्रेंट्स बिल्कुल बनके रेड़ी हो गया, देख सकते हैं, बिल्कुल साफ्ट पराथा बना है, और बहुत ही टेस्टी, तो हम इससे प्लेट में रख लेते हैं, और दूसरा भ बनके रेड़ी है, बिल्कुल सेम उसी स्टाइल में, तो यह बहुत ही आसान होता है, यह रेश्पी, आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आता है, तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं बुला करिए, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा, कि आप लोगों को आलो के पराठे का ये रेश्पी कैसा लगा, देखिए इसे अब हम पलट देए दोनों साइड और ये बिल्कुल सेख कर वो हो थी अच्छा बिल्कुल तैयार हुआ है हमारा पराठा, ये लिजे फ्रेंट्स देखिए मेरे आलो के पराठे बनके बिल्कुल रेडी है, तो आप लोग भी जरूर बनाईएगा, आप लोग इसके किसके साथ खाना चाहेंगी हमें जरूर बताइएगा, हम तो यहाँ पे आलो मतर की सबची के साथ सर्व किया है, इसे आप चाहे तो टोमैटो केचप के भी साथ खा सकती है, हरी धनिया चटी के भी साथ का सकती है, बहुत ही टेस्टी लगता देखिया हम आप लोगों दिखाते हैं तोड़कर, ये आलो का पराठा जो बहुत ही टेस्टी बनके तयार हमें लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा सब्सक्राइब कर लिजे बेल आइकन को प्रेश कर लिजे आज का वीडियो हम यहीं बंद करते हैं आप सभी लोगों से फिर मिलेंगे कल कुछ नहीं रेश्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई